हाय गाइस, आज सिंपल सा लेक्चर है बेटा, चार क्वेश्चन करेंगे, छोटे छोटे कंसेप्ट है, फटफट एजेस का वो खत्म करेंगे और ये पार्ट खत्म करेंगे, ठीक है। तो अभी क्या करना है आपको, पहले तो फट से क्वेश्चन मैं रीड करके आता हूँ, पॉज करो और लिख लो आप। क्वेश्चन क्या है, the present ages of A and B are in the ratio two is to three. दो कैरेक्टर मिल गया हमें, ए और बी, उनका प्रेजेंट एजेस किस रेशियो में, टू इज टू थ्री, मतलब प्रेजेंट एज हो जाएगा two x and three x. Four years from now, चार साल बाद की बात कर रहा है, the ratio of their ages would be three is to four, ठीक है। फाइंड देयर प्रेजेंट एजेस। बेटा प्लीज मेरे लिए एक काम कीजिए, आप लोग क्वेश्चन लिखिए, वो टेबल जो बनाते थे ना अपन लोग पूरा, वो टेबल बना दीजिए। तो ये पॉज करके प्लीज उतना सा आप ट्राई कर लीजिए मेरे लिए। चलिए ट्राई करते हैं हम लोग। देखिए दो कैरेक्टर्स है ए, दूसरा कैरेक्टर है बी, ठीक है। इनके प्रेजेंट एजेस क्या दिया, रेशियो टू इज टू थ्री, तो टू एक्स और थ्री एक्स हो जाएगा। अब फोर ईयर्स फ्रॉम नाउ, यानी चार साल बाद, तो लिख दिया फोर ईयर्स फ्रॉम नाउ, क्या हो जाएगा ये टू एक्स प्लस फोर हो जाएगा, अच्छा ये, और ये कितना हो जाएगा थ्री एक्स प्लस फोर। बच्चे लोग यहाँ पे क्या गलती करते हैं ना, बताता हूँ आपको। बच्चे लोगों को लगता है सर चार साल बाद का रेशियो थ्री इज टू फोर, तो यहाँ पे थ्री एक्स और यहाँ पे फोर एक्स लिख देते हैं। ये नहीं करना है बेटा आप लोगों को, आपको तो यहाँ से चार साल आप बढ़ रहे हो तो कितना हो जाओगे आप टू एक्स प्लस फोर हो जाओगे, और नीचे से भी चार साल बढ़ रहे हो तो कितना हो जाओगे आप थ्री एक्स प्लस फोर। अब देखो ये four years from now the ratio of their ages would be three is to four, ये वाले स्टेटमेंट से हम लोग रिलेशन निकालेंगे। तो देखिए कैसे निकालेंगे, फोर ईयर्स फ्रॉम नाउ मतलब हम लोग ये वाले टाइम लाइन पे आ गए, ठीक है। The ratio of their ages मतलब ये एज अपॉन ये एज, यानी क्या जाएगा two x plus four upon three x plus four, would be, could be, is, was, वो सब कुछ ये कहता है ratio of their ages would be यानी equal to three is to four, मतलब थ्री अपॉन फोर बन गया ये रिलेशन। ये ब्रैकेट्स में था, अब इसको सॉल्व करना तो मुझे आता है, क्रॉस मल्टीप्लाई करूँगा, two x plus four into four is equal to three into three x plus four, distributor से खोला तो eight x plus sixteen is equal to nine x plus twelve. ये एट एक्स को इधर ला रहा हूँ, ये ट्वेल्व को इधर लेके जा रहा हूँ बेटा मैं, तो क्या बन रहा है वो sixteen minus twelve is equal to nine x minus eight x. Basically मेरी four is equal to x आ गया। बेटा एक्स की वैल्यू अगर आ गई तो implies present age of A कितना जगह, कितना दिया बेटा मुझे ए का प्रेजेंट एज टू एक्स, जो कितना जाएगा एट ईयर्स, और प्रेजेंट एज ऑफ बी कितना दिया हुआ मुझे थ्री एक्स, जो कितना हो जाएगा बेटा थ्री इंटू फोर यानी कि ट्वेल्व ईयर्स हो जाएगा।
खत्म। देखो एक बार क्वेश्चन बता रहा हूँ, सिंपल सा है, नेक्स्ट बार तो ऐसा ही एग्जैक्ट, बस चार साल बाद कीजिएगा, कुछ साल पहले की बात करने वाले नेक्स्ट क्वेश्चन में, तो इसलिए क्वेश्चन को देख लो। प्रेजेंट एज ए और बी का दिया था ratio two is to three, तो टू एक्स और थ्री एक्स हो गया। चार साल बाद की बात हुई है तो two x plus four and three x plus four हो गया। उसका रेशियो है ना two x plus four upon three x plus four is equal to three is to four था। तो जैसे ही वो किया, क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व किया, एक्स आ गया, एक्स की वैल्यू यहाँ और यहाँ डालूँगा, दोनों की प्रेजेंट एज भी मेरी आ जाएगी। तो इससे मेरा क्वेश्चन सॉल्व हो गया बच्चा लोग। समझा क्या हुआ ये? तो बेटा प्लीज़ एक बार पॉज करो इस चीज़ को और एक बार इतने क्वेश्चन को सॉल्व कर लो। चलिए अब बेटा ये वाला क्वेश्चन मैं रीड आउट कर रहा हूँ, एक बार क्वेश्चन पढ़ के खुद सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, सिंपल है। The present ages of A and B are in the ratio five is to six, full stop. Eight years ago it was four is to five, मतलब the ratio was four is to five. Find their present ages. बेटा भाई पूरा का पूरा खुद से ट्राई करो, जैसा पिछला क्वेश्चन था वैसा ही चलने वाला है बेटा ये भी। चलिए सोल्यूशन देखते हैं अपन लोग। तो वही अपने दो कैरेक्टर्स ए है बी है, ठीक है। प्रेजेंट एज क्या रेशियो है, फाइव इज टू सिक्स है, फाइव एक्स और सिक्स एक्स है। एट ईयर्स अगो मतलब आठ साल पहले, एट ईयर्स अगो ये क्या था, फाइव एक्स माइनस एट, ये कितना था, six x minus eight. Ratio कितना दिया था, फोर इज टू फाइव, तो देखिए five x minus eight upon six x minus eight is equal to four is to five. ये फाइव को यहाँ ले गए, ये इसको यहाँ ले गए, तो बेटा मेरा क्या बन जाएगा इससे, five x minus eight into five is equal to four into six x minus eight. खोला इसको तो twenty five x minus forty is equal to twenty four x minus thirty two. Twenty four x को यहाँ ले गया, माइनस फोर्टी को मैं यहाँ लेके आ गया बेटा। तो देखिए क्या हो गया वो, twenty five x minus twenty four x equal to minus thirty two plus forty. तो अपना आंसर कितना आना शुरू हो गया था, x is equal to eight हो गया। अब जैसे ही एक्स की वैल्यू एट हुई है, इम्प्लाइज ए की एज कितनी है मेरी, present age obviously five x थी, फाइव एक्स ने फाइव इंटू एट की फोर्टी ईयर्स हो गई है। और बी की एज कितनी थी, सिक्स एक्स थी, सिक्स इंटू एट यानी कि फोर्टी एट ईयर्स हो चुकी है। सिंपल लगाने वाला क्वेश्चन। देखो अगर आपको पिछला जमा था तो ये बात आप लोगों के लिए केक वॉक था बेटा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन कर लो, फिर से दो और क्वेश्चन, दोनों सिंपल है वैसे वो भी, तो ये पॉज करके ये वाला क्वेश्चन कर लो बेटा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन एक बार डिक्टेट करता हूँ मैं आपको, क्वेश्चन आप लिख लीजिएगा, फिर, फिर उसके बाद में आपको क्या करना है मैं समझाऊँगा, खुद से सॉल्व मत करना, मैं समझाऊँगा आपको। Ram's father is 20 years younger to Ram's grandfather. देखिए राम के पापा और राम के दद्दा की बात हो रही है। And 25 years elder, elder to Ram, Ram की बात हो रही है। तो तीन कैरेक्टर हो गए मेरे, कौन कौन? राम, राम के पप्पा, राम के पप्पा के पप्पा, राम के दद्दा, तीन लोगों की बात होगी बेटा। तो ध्यान रखो, अपने पहले दो कैरेक्टर के देखते हैं, तीन कैरेक्टर की बात होगी, ठीक है। Sum of their ages is 115, find the present ages of the three. कुछ 5 साल पहले 5 साल बाद ऐसा कुछ भी नहीं दिया है, तीनों की एजेस का कुछ तो भी दिया हुआ है, रिलेशन, अ, कुछ दिया हुआ है, रिलेशन में दिया कि तीनों का सम 115 है, तो आपको उनके एजेस निकालना है। पहले आप पॉज करके एक बार क्वेश्चन लिख लो, फिर अपन लोग समझते हैं पूरे क्वेश्चन को अच्छे से। चलिए ये देखिए, हमको पहले तीन कैरेक्टर दिए हुए हैं, ठीक है। कौन कौन है? एक है हमारे राम, एक है राम्स फादर और एक है राम्स ग्रैंडफादर। अब इनकी प्रेजेंट एज की ही बात हुई है बेटा अपने साथ। क्या दिया? Ram's father is 20 years, uh, younger to Ram's grandfather, ठीक है। तो अगर राम के फादर 20 साल छोटे हैं ग्रैंडफादर से, तो अगर ग्रैंडफादर हुए एक्स, तो राम के फादर हो जाएँगे एक्स माइनस ट्वेंटी हो जाएँगे, ठीक है। ये इजी था। अब आगे देखो, and Ram's father is 25 years elder to Ram, मतलब जो भी इनकी एज थी उससे 25 ज़्यादा ये है। तो बेटा देखो अब क्या है ना मेरे पास प्रॉब्लम, अगर मुझे ये वाला मैंने ऐसा लिया नहीं होता, मान लो तो ये नहीं लिया है, ठीक है, मैंने अगर इससे एक्स माना होता तो इसे मैं एक्स प्लस ट्वेंटी फाइव मानता कि देखो राम के फादर इससे 25 साल बड़े हो गए, ठीक है। बट ना परेशानी क्या हुई है बच्चा, अपन लोगों ने ना ये, ये भैया को एक्स मान लिया है, इसको एक्स माइनस ट्वेंटी अपन ने पहले रिलेशन से ला लिया है। तब यहाँ पे अगर जाना है मुझे, अगर ये इससे 25 साल छोटा है, मतलब ये इससे 25 साल बड़ा है, या फिर ये अगर इससे 25 साल बड़ा है तो इससे 25 साल छोटा है। सर नहीं समझा, समझा तो देखिए अब स्टेटमेंट पहला वाला देखिए, Ram's father is 20 years younger to Ram's grandfather, तो राम के ग्रैंडफादर हो गए थे एक्स और राम के फादर जी हो गए थे एक्स माइनस ट्वेंटी। यहाँ तक सिंपल चल रही थी बेटा अपनी ज़िंदगी, अगर दो ही कैरेक्टर होते हम फट से कुछ ना कुछ कर लिए होते, बट अब आगे क्या दिया हुआ है, यही राम के फादर 25 साल बड़े हैं राम से। तब देखो बेटा अगर ये इंसान इससे 25 साल बड़ा है, मतलब ये ही इंसान इससे 25 साल छोटा है, चलो यानी क्या, मान लो मैं आपसे दस साल बड़ा हूँ, मतलब आप दस साल मुझसे छोटे हो ना, और क्या बड़ी बात है इसमें, समझ में आ रहा है ना। तो वही चीज़ देखो, अगर राम के फादर राम से बीस पच्चीस साल बड़े हैं, मतलब राम उनसे पच्चीस साल छोटा है, तो मैं फादर की एज माइनस ट्वेंटी फाइव करूँगा तो राम की एज हो जाएगी, मतलब कितना जाएगा x minus twenty minus twenty five, जो कि जाएगा एक्स माइनस फोर्टी फाइव। तो कुछ नहीं समझा, चलो वापस से देखते हैं, पूरा वापस से देखते हैं हम लोग। देखिए आपको ये तो समझ आया, तीन लोग हैं, एक है राम, एक है राम फादर और एक है राम ग्रैंडफादर, ठीक है। पूरा पूरा लिख रहा हूँ, इतना बड़ा बड़ा आलस आ रहा था मुझे। मुझे क्या दिया हुआ था बच्चा, मुझे दिया हुआ था कि राम के पापा बीस साल छोटे हैं राम के दद्दा से, तो अगर राम के दद्दा एक्स है तो राम के पापा एक्स माइनस ट्वेंटी है, ये आप लोग ईजीली बोल देते हैं। अब देखो ये और दिया था कि राम के पप्पा राम से पच्चीस साल बड़े हैं, तो अगर इसको उल्टे तरीके से पढ़ूँ इसका मतलब क्या हो गया, राम पच्चीस साल छोटा है उसके पप्पा से, तो राम पच्चीस साल छोटा है, नहीं ये कितना पच्चीस साल छोटा है, देखिए इसको उल्टा है ना, ऐसा पढ़ता हूँ मैं, राम पच्चीस साल छोटा है राम के फादर से, यानी ये पच्चीस साल छोटा है राम के फादर से, तो बेसिकली वैल्यू कितनी होगी, एक्स माइनस फोर्टी फाइव होगी, हो गया। अब क्या दिया था, इनका सम, इन्हें सम क्या जाएगा, x minus forty five plus x minus twenty plus x, मतलब राम, राम के फादर, राम के ग्रैंडफादर की एज का सम कितना दिया हुआ है, एक सौ पंद्रह दिया हुआ है। ब्रैकेट खोला मैंने, देखिए three x minus sixty five equal to एक सौ पंद्रह हो जाएगा, three x is equal to एक सौ पंद्रह प्लस सिक्सटी फाइव हो जाएगा अच्छा मेरा, तो ये कितना हो जाएगा, three x is equal to one eighty, which implies x की वैल्यू कितनी हो गई, सिक्सटी हो गई है। मतलब क्या हो गया, राम ग्रैंडफादर जो कि एक्स थे वो हो गए सिक्सटी ईयर्स के, राम्स फादर की एज कितनी थी बेटा, एक्स माइनस ट्वेंटी थी, मतलब कितने हो गए, फोर्टी ईयर्स के हो गए। और राम खुद उसकी एज कितनी थी भाई की अपने, वो थी एक्स माइनस फोर्टी फाइव, मतलब वो कितने का हो गया, फिफ्टीन ईयर्स का हो गया। खत्म। समझा ये? देखो बेटा आप लोगों को ना मेरे से आपका रिलेशन दिया है तो आपसे मेरा रिलेशन निकालना समझ में आना चाहिए। तो उतनी सी चीज़ थी बेटा। अब ये वाला क्वेश्चन को प्लीज़ आप लोग अच्छे से सॉल्व कर लीजिएगा। ये आप लोगों को एनसीईआरटी में बाईचुंग करके एक बंदा है उसके रिलेशन में दिया हुआ है, तो आपको मैंने थोड़ा डेटा चेंज करके नाम चेंज करके दिया है क्वेश्चन, तब यहाँ से ऐसी प्रैक्टिस कर लीजिएगा तो आपको वर्कशीट और एनसीईआरटी में क्वेश्चन मिल जाएंगे, ठीक है। तो इसको पॉज करो बेटा फट से और इसको सॉल्व करो अपने आप।
अब चलिए बेटा, अब अपन लोग आज के लास्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन क्या है, एक बार मैं पढ़ के आता हूँ। My grandfather is 9 times as old as me, he is also 48 years older than me, find our present ages. ठीक है, एक बार पॉज करके सिर्फ क्वेश्चन को लिख लीजिए, फिर आपको बताता हूँ मैं पूरा। चलिए अब सोल्यूशन देखिए। मेरे ग्रैंडफादर 9 टाइम्स ओल्डर हैं मुझसे, तो देखिए दो लोग हैं, मी और ग्रैंडफादर। तो देखिए अगर मैं एक्स हूँ तो ग्रैंडफादर नाइन एक्स होने वाले। अब ये आगे पीछे नहीं लेके गए, वही टाइम लाइन में ही बेटा। He is also 48 years older than me, मतलब क्या हो जाएगा, grandfather minus me is equal to 48। अगर मैं आपसे 10 साल बड़ा हूँ, मतलब मेरी एज माइनस आपकी एज इक्वल टू 10 होने वाली है, तो वही grandfather is 48 years older than me, मतलब ग्रैंडफादर की एज माइनस मेरी एज इक्वल टू 48, मतलब क्या हो जाएगा, नाइन एक्स माइनस मेरी एज कितनी थी वन एक्स, यानी x is equal to 48, मतलब eight x is equal to 48, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी 48 बाई एट, जो कि होगी 6। तो इसके कारण मेरा आंसर कितना आ गया, एम्प्लाइज माई एज जो कि एक्स थी वो कितनी हो गई 6 ईयर्स हो गई, और ग्रैंडफादर्स एज बेटा जी एफ यानी ग्रैंडफादर है, ठीक है ना, is equal to nine x equal to nine six fifty four, fifty four years, खत्म। सिंपल था मेरा क्वेश्चन, ये वाला सिंपलेस्ट था इनमें से, ठीक है। तो बेटा एक बार प्लीज़ इसको पॉज करके आप सॉल्व कर लीजिए, सॉरी। चलिए अब गाइस, अब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में कुछ और तरीके के Worded Problem करने वाले हैं, और उसके पहले प्लीज़ इसके पूरे पूरे होमवर्क अच्छे से कर लीजिएगा। चलो बाय बाय।